नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Oppo Reno 5 Pro mobile में आप यहाँ पे Face Lock कैसे सेट कर सकते हैं। तो मोबाइल में Face Lock की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐड फेस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे और जो भी आपने लॉक वगैरह सेट कर रखा है अपने फ़ोन में वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। अगर यहाँ पे आपने लॉक नहीं सेट कर रखा है, फ्रेश तरीके से आप डाल रहे हैं, तो यहाँ पे आपको पहले लॉक सेट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे कैमरा आपका ओपन हो जाएगा, तो अपना फेस आप कैमरे के आगे लेके आएंगे। तो यहाँ पे मैंने फेस ऐड कर दिया है अपना। और इसके बाद यहाँ पे आप अगर रेस टू वेक पे रहने देना चाहते हैं, जैसे कि जैसे ही आप अपना फ़ोन उठाते हैं तुरंत आपका Face Lock खुल जाना चाहिए आपके फ़ोन से, तो यहाँ पे आप इसे ऑन रहने देंगे, ठीक है। और इसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन खुल के सामने आ जाता है। तो यहाँ पे आपको अब सेटिंग करनी ज़रूरी होती है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपको डिलीट का ऑप्शन आ गया, यानी कि फेस सक्सेसफुली आपका ऐड हो चुका है। और इसके बाद ऑप्शन आ जाता है यूज़ फेस फोर। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप अपना Face Lock ऐप लॉक के लिए भी यूज़ करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर सकते हैं, प्राइवेट सेफ के लिए ऑन करना चाहते हैं तो इसे भी ऑन कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे ऑन कर देंगे, ठीक है। लेकिन अभी मैंने कुछ सेट सेट नहीं कर रखा है ऐप लॉक वगैरह, तो इस वजह से इस टाइप का ऑप्शन आ रहा है। अदरवाइज़ आपका डायरेक्ट ये ग्रीन कलर का हो जाएगा अगर आपने पहले से सेट कर रखा है ऐप लॉक वगैरह तो। इसके बाद आप बैक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपकी बारी आ जाती है ऑटो ब्राइटनेस की। तो यहाँ पे अगर आप डार्क एरिया में अपना Face Lock यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसे ऑन रहने देंगे ताकि आपका डार्क एरिया में भी काम करे आपका Face Lock. और इसके बाद यहाँ पे ये वाला ऑप्शन अगर आप ऑन रखना चाहते हैं तो ऑन रखेंगे। इससे क्या होता है कि जब आपकी आँख खुली होती है तभी आपका यहाँ पे Face Lock काम करता है, आप सोते टाइम नहीं काम करता है। जैसे कई लोग होते हैं ना चालाकी के मारे आपका जब सो रहे होते हैं तो फेस अप, फेस के सामने आपका फ़ोन ला के लॉक खोल लेते हैं। तो आपको ये वाला ऑप्शन ज़रूर ऑन रखना है सेफ्टी के लिए। और इसके बाद स्क्रीन अनलॉक की बारी आ जाती है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटो अनलॉक रहना हो जाना चाहिए तुरंत, यानी कि Face Lock सामने आते ही आपका तुरंत अनलॉक हो जाना चाहिए फ़ोन, या फिर कुछ देर आपका ऐसे स्क्रीन पे रहता है, जब आप स्वाइप करते हैं तब खुलता है। तो स्वाइप वाला ये वाला ऑप्शन है अगर स्वाइप करना है तो, अदरवाइज़ अगर ऑटो अनलॉक करना है तो ये वाला ऑप्शन है, तो आप अपने हिसाब से कर लेंगे। तो मैंने ऑटो अनलॉक कर दिया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे Face Lock की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।